Mamta Banerjee के राह पर चल गए हैं tejashwi yadav, चोट को भी चुनावी मुद्दा बना लिया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। ये हम नहीं कह रहे हैं बल्कि ये कहना है बीजेपी का। दरअसल बता दें कि lok sabha chunav जारी है, दो चरणों का मतदान हो गया है। अब अगले सात मई को bihar में तीसरे चरण का मतदान होने वाला है। इसे लेकर तैयारियां जोरों शोरों पर है। Tejashwi yadav लगातार मोर्चा संभाले हुए हैं, लगातार ताबड़तोड़ रैलियां bihar में कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ एनडीए की तरफ से भी ताबड़तोड़ रैलियां हो रही है। अब ऐसे में हर चुनाव के वक्त कुछ ना कुछ मुद्दा मिल जाता है नेताओं को, जिस मुद्दा पर, जिस मुद्दे पर वो चुनाव जो है लड़ते हैं और जीतने की कोशिश करते हैं। अगर आपको याद हो तो बंगाल में जब विधानसभा चुनाव हुआ था उस वक्त mamta banerjee के, यानी जो, अ, बंगाल के मुख्यमंत्री हैं और टीएमसी प्रमुख mamta banerjee के पैर में चोट लग गई थी और उस चोट को बीजेपी ने कहा था कि इन्होंने चुनावी मुद्दा बना लिया है और वैसा ही कुछ अब bihar में देखने को मिल रहा है। lok sabha chunav को लेकर तैयारियां चल रही हैं। Tejashwi yadav लगातार bihar के अलग-अलग जिलों में भ्रमण कर रहे हैं, अलग-अलग जिलों में जा रहे हैं और ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं, अपने उम्मीदवार को जिताने के लिए उनके लिए वोट जो है वो मांग रहे हैं। बीते दिनों tejashwi yadav के का एक वीडियो सामने आया जिसमें जब मंच पर वो जनता को संबोधित कर रहे थे उस वक्त वो अचानक लड़खड़ाने लगते हैं। फिर उनके कार्यकर्ता, उनके समर्थक जो हैं tejashwi yadav के, वो tejashwi yadav को मंच से नीचे उतारते हैं और वो वीडियो, अब उस वीडियो पर कहा जा रहा है कि tejashwi yadav ने चूंकि उस वीडियो को अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया और कुछ लिखा भी है, उस वो भी हम आपको बताएंगे। लेकिन उसके पहले बता दें कि अब tejashwi yadav को mamta banerjee से कंपेयर किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि ममता दीदी ने जो चाल चला, अब उसी चाल पर, उसी राह पर tejashwi yadav भी चल रहे हैं। राजद नेता और bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav शुक्रवार को दर्द से बेचैन दिखे। उन्हें मंच से कार्यकर्ताओं ने सहारा देकर नीचे उतारा। उन्होंने शनिवार को बताया कि उनकी कमर में दर्द है जो बढ़ गया है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि मेरे ये दर्द bihar के उन करोड़ों बेरोजगार युवाओं की तकलीफ के आगे कुछ भी नहीं है। Tejashwi yadav ने शनिवार को अपने एक्स अकाउंट पर पोस्ट किया, महीनों से अलट पलट वाली अतक सामाजिक राजनीतिक यात्रा रही है। आराम के अभाव एवं निरंतर यात्रा के कारण दो हफ्ते से मेरे कमर में हल्का दर्द था, दो दिन से अचानक बढ़ गया है। आपको बता दें कि इससे पहले mamta banerjee ने भी दो हज़ार इक्कीस में पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में पैर में चोट दिखाकर सहानुभूति बटोरने की कोशिश की थी। Tejashwi yadav ने आगे कहा कि लेकिन मेरा ये दर्द bihar के उन करोड़ों बेरोजगार युवाओं की तकलीफ के आगे कुछ भी नहीं है जो नौकरी रोजगार के आस में बैठे हैं, जिनके सपनों को विगत दस वर्षों में धर्म की आड़ पर में कुचला गया है। मैं अपने दर्द को भूल जाता हूं जब देखता हूं जैसे कि कैसे गरीब माताओं बहनों को महंगाई के कारण रसोई चलाने में भारी पीड़ा का अनुभव होता है। किसान भाइयों को सिंचाई के साधन व फसल का उचित दाम नहीं मिलने तथा संसाधनों के अभाव में रोजी रोटी के लिए लाखों साथियों के पलायन का कष्ट देखता हूं तो मुझे मेरा दर्द महसूस भी नहीं होता। फिर साथ ही tejashwi yadav जो हैं वो नीचे एक वीडियो भी शेयर करते हैं। इस, इस वीडियो में देखा जा सकता है कि किस तरह से tejashwi yadav जो है वो दर्द से बेचैन है, पीड़ा से बेचैन है और फिर उनके समर्थक जो है वो उन्हें सहारा दे करके उन्हें मंच से नीचे उतारते हैं। tejashwi yadav आगे ये भी लिखते हैं कि छात्र को पीड़ा है क्योंकि उन्हें अच्छाई पढ़ाई नहीं मिल पा रही है। bihar के मेरे बुजुर्गों को पीड़ा है कि उन्हें अच्छी दवाई नहीं मिल पा रही। थाना और ब्लॉक के भ्रष्टाचार से आम आम जन परेशान है। हर वर्ग को पीड़ा है क्योंकि उनके अधिकार, उनका न्याय उन्हें नहीं मिल पा रहा। मैं इन सबों की तकलीफ में अपने आप को साझेदार मानता हूं। tejashwi yadav ने आगे कहा कि bihar में एनडीए सरकार से जनता त्रस्त है। ऐसे में यदि मैंने अपनी पीड़ा को चिंता की और पीड़ा की चिंता की और इस ये कदम रुक गए तो फिर लोगों की उम्मीदें भी बुझ जाएगी। महंगाई, तानाशाही, अत्याचार और अन्याय की आग में bihar झुलसता रहेगा। इसलिए मैंने तय किया है कि भले ही बाधा कितनी हो, भले ही दर्द कितना हो, रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, थकना नहीं है। लक्ष्य की प्राप्ति तक चलते जाना है, बढ़ते जाना है, जीतते जाना है, जिताते जाना है। लक्ष्य प्राप्त किए बिना रुकना मेरे खून में नहीं है। अब इस पर आपको बताते चले कि जदयू के तेज तर्रार प्रवक्ता निखिल मंडल ने tejashwi yadav के इस ट्वीट पर जवाबी हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि tejashwi yadav Mamata Banerjee की राह पर चलते दिख रहे हैं। एक समय mamta banerjee ने भी अपने पैर में चोट को चुनावी मुद्दा बनाया था। अब तेजस्वी भी उन्हीं की तरह नकल कर रहे हैं, लेकिन उन्हें bihar के बेरोजगार युवाओं को ये भी बताना चाहिए कि अब तक वो नौकरी के नाम पर ऐसे ही बेरोजगारों से कितनी और जमीन ठग चुके हैं। तो देखिए, बीते दिनों बीती शाम की एक तस्वीर है, ये वीडियो है जिसमें tejashwi yadav जो है वो हल्का डगमगाते और लुढ़कते हुए नजर आ रहे थे, मंच पर भाषण दे रहे थे। उस वक्त उनके समर्थकों ने उन्हें सहारा दिया और मंच से उन्हें नीचे उतारा। अब इस वीडियो को आज सुबह सुबह यानी शनिवार को tejashwi yadav ने अपने एक ऑफिशियल पर शेयर किया और फिर लिखा भी कि bihar के लोगों के दर्द के सामने मेरा ये दर्द कुछ नहीं है, मेरा ये पीड़ा नहीं कुछ नहीं है। अ, उन्होंने बस बताया कि उन्हें आखिर उन्हें क्या तकलीफ, tejashwi yadav ने कहा कि उनके कमर में दर्द है और चूंकि अभी उनकी लाइफ जो है उनका, उनका जो आम जीवन वो व्यस्त हो चुका है चुनावी, चुनाव के वजह से, जिसके वजह से आ, बीते दो तीन दिनों में उनकी जो दर्द है वो और भी बढ़ चुकी है। अब इस पर जदयू ने प्रहार किया है, जदयू की तरफ से ये पलटवार किया गया है और कहा गया है कि एक बार यानी 2021 के विधानसभा चुनाव में mamta banerjee ने चुनावी मुद्दा बना लिया था अपने पैर के चोट का, और वही चुनावी मुद्दा, मुद्दा अब 2024 में tejashwi yadav बना रहे हैं। अब इस पर राजद की तरफ से, tejashwi yadav की तरफ से क्या कुछ प्रतिक्रिया आएगी, क्या कुछ पलटवार आएगा, उससे हम हाजिर होंगे। फिलहाल हमें इजाजत।